आप सभी को Geeta Arya का नमस्कार। मैं गीता आप सभी का स्वागत करती हूँ Geeta Arya Creations में। सबसे पहले तो आप सबका तहे दिल से शुक्रिया आ, मेरे इस चैनल को इतना सारा प्यार देने के लिए। आ, अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं इस चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली सभी वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। आज की इस वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ ये बेबी का स्वेटर जो कि है ज़ीरो से थ्री मंथ्स के लिए। आप इसे बेबी का जैकेट, बेबी का कोट कुछ भी कह सकते हो और क्रिसमस के लिए एक बहुत अच्छा गिफ्टिंग ऑप्शन रह सकता है आपका। अगर आप न्यू बिगनर हैं तो भी आप इसे बहुत ही ईजिली बना सकते हो। पूरा इस वीडियो में मैंने डिटेलिंग दी है कि किस तरह से ये बनाना है। इसके लिए मैंने यूज़ की है वर्धमान की बेबी सॉफ्ट वूल और जो इसमें शेड है रेड वाला वो है B B H zero nine four और जो वाइट है उसका है B B D zero one eight. काफ़ी अच्छे से डिटेलिंग से मैंने समझाया है। इसमें दस नंबर की सिलाइयाँ यूज़ की हैं गले पर नॉर्मल वाली। आगे मैंने ये वायर सर्कुलर लीडर नीडल यूज़ की है क्योंकि फंदे बढ़ जाएंगे। तो इसकी वीडियोस जो आएंगी वो पार्ट्स में रहेंगी। इस फर्स्ट पार्ट में मैं पूरा इसका ये जो हमारा अपर पार्ट है, योक कह सकते हैं, अपर पार्ट कह सकते हैं, इसकी पूरी डिटेल दी है। तो आइए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं किस तरह से बनता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं New Born Baby के लिए ये क्रिसमस का जैकेट हम बना रहे हैं। उसके लिए मैंने सबसे पहले सेवेंटी फोर स्टिचेस डाले हैं, दस नंबर की सिलाई ली है और इसके डालने के बाद पहली सिलाई बुनी है, दूसरी बुनी है, तीसरी के अंदर अब हम सीधी सीधी बना रहे हैं बिल्कुल सिलाइयाँ। और इसमें हम थर्ड रो में अब हम बनाएंगे बटन होल। अगर आप बेबी गर्ल के लिए बना रहे हो तो बटन होल स्टार्टिंग में बनाओ तीन फंदों के बाद। अगर बॉय के लिए बना रहे हो तो आप एंड में आकर बनाइए। देखिए बटन होल किस तरह से बनेगा। ये हमारे चार फंदे हैं, उससे पहले आप उनको आगे करेंगे और इन दो फंदों को हम एक कर देंगे और यहाँ पर हमारा ये बटन होल बन गया। और ये बाकी के फंदे अब हम बिल्कुल सीधे सीधे बना लेंगे। जो फोर्थ रो रहेगी ये भी हम बिल्कुल सीधी सीधी बुनाएंगे। इसके अंदर हमने बटन होल जो डाला है वो भी फंदा बुन जाएगा। देखिए किस तरह से ये हमने लिया, इसको हमने टर्न करके फर्स्ट हमेशा जो भी स्टिच स्लिप रहेगा उसको हम बिना बुने उतारेंगे। अगला हमने बनाया सीधा, नेक्स्ट भी बनाएंगे सीधा।
और ये बनाया, यहाँ पर बन गया हमारा बटन होल। अब ये सारी सिलाई भी हम कंप्लीट करेंगे इसी तरह। तो इस तरह ये चार सिलाइयाँ हमने बिल्कुल सीधी सीधी डाली हैं। पहली तो हमारी फंदों की होगी, दूसरी सीधी डाली, तीसरी में हमने बटन होल बनाया है। और अब हम थर्ड फिफ्थ जो सिलाई आएगी उसके अंदर स्टिचेस को सेपरेट करेंगे बाजुओं के लिए, फ्रंट के लिए, बैक के लिए। तो आइए देखते हैं वो कैसे सेपरेशन करेंगे। ये सिलाई पूरी करते हैं, राइट साइड आएंगे, फिर हम उसके सारा सेपरेशन करेंगे और मार्कर लगाएंगे। ये इस तरह से फर्स्ट रो हमने निट की, सेकंड रो की, थर्ड रो में हमने बटन होल बनाया और फोर्थ रो भी हमने निट की और फिफ्थ रो में अब हमने सेपरेशन कर रहे हैं स्टिचेस का। देखिए किस तरह से सबसे पहले हम तेरह स्टिच बनाएंगे, तेरह फंदे बनाएंगे, फिर एक इस फंदे के इस तरफ जाली बनेगी और इस तरफ जाली बनेगी। फिर हम दस फंदे बनाएंगे, दस फंदे के बाद एक फंदा लेंगे, उसके एक इधर जाली होगी, एक इधर। फिर हम चौबीस फंदे बुनेंगे, चौबीस फंदे बुनने के बाद फिर से इस फंदे के पच्चीसवें फंदे के एक इधर जाली डलेगी, एक इधर, और फिर दस फंदे बनाएंगे। दस फंदे के बाद फिर से एक इधर जाली बनेगी और एक इधर जाली, और तेरह फंदे फिर बनाएंगे। हर बार राइट साइड में हम इसी फंदे के आसपास जाली बनाते जाएंगे और एक एक हमारा फंदा बढ़ता जाएगा और उल्टी तरफ हम कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे, सिंपल सीधा सीधा बुनाई करेंगे उल्टी सिलाई पर हम। तो इस तरह से ये जालियाँ डालते जाएंगे और अब हम इसका सेपरेशन करते हैं। देखिए इस तरह से ये सेपरेशन करेंगे, इनका टोटल करेंगे, सेवेंटी फोर ही फंदे आएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं इसका सेपरेशन करना। ये फिफ्थ रो पे आए हैं, अब हम सेपरेशन कर रहे हैं। ये तेरह हमने फंदे बुन लिए हैं, दो चार छः आठ दस बारह तेरह। अब हम फंदे बढ़ाएंगे, जाली डालेंगे एक फंदे के दोनों और। ये हमने वूल अपनी तरफ की, इस तरफ थी, इधर की, इधर की करने के बाद ये फंदा हमने सीधा ऐसे बुन दिया। अब ये एक हमारी यहाँ पर वूल आगे जाली पड़ जाएगी, ये एक फंदा है सीधा। अब हम इधर भी हम वूल अपनी तरफ करके एक फंदा बुन लेंगे। ये यहाँ भी एक जाली डल गई। आप चाहो तो मार्कर इस तरह के यूज़ कर सकते हो पहचान के लिए, लेकिन जब एक बार डल जाती है आगे हम इजीली ऐसे पहचान सकते हैं। अगर आप बिगनर हो तो इस तरह के मार्कर या दूसरे मार्कर आते हैं मार्केट में, वो यूज़ कर सकते हो। ये तेरह फंदे के बाद देखो हमने एक फंदे की इधर इधर जाली डाली। अब ये हम दस फंदे बुनेंगे। ये एक हुआ, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और ये दस। अब दस फंदे बुनने के बाद फिर से वूल अपनी तरफ, ये एक फंदा बुना, एक जाली डल गई, ये फंदे की लाइन रही सीधी, एक फंदा फिर से इधर अपनी तरफ वूल की, ये फंदा बुना, दस हो गए। अब ये दस के यहाँ भी हमारी बढ़ गई। अब हम बनाएंगे ये चौबीस फंदे, चौबीस फंदे बनाते हैं। ये एक हुआ हमारा, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। यहाँ चौबीस पर आने के बाद, आने पर दिखाती हूँ कि कैसे हम करेंगे। बनाने के बाद नेक्स्ट फंदे पर हम फिर से जाली डालेंगे। देखो कैसे ये वूल इधर की, एक फंदा बुना, फिर से वूल इधर की, फिर एक फंदा बुना। अब हम बनाएंगे ये दस फंदे। हमने पहले तेरह लिए, दस किए, चौबीस किए, अब फिर से दस लेंगे फंदे। एक हमारा हो गया, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। दस बनाने के बाद इस फंदे के हम दोनों तरफ इधर और इधर जाली डालेंगे। फिर से वूल आगे करेंगे अपनी, ये फंदा बने बनाएंगे सीधा, फिर से वूल इधर और एक फंदा इस तरह से बढ़ा दिया। अब ये देखिए कितने बचे, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह और एक ये हो गया हमारा तेरह। ये तेरह फंदे हमारे हो गए। ये पूरी लाइन इसी तरह रो कंप्लीट करेंगे, उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बुनेंगे और फिर नेक्स्ट सिलाई में मैं बताती हूँ कि हम किस तरह से इस जाली पर फिर से आगे जाली बनाएंगे। अब हम आए हैं सेवन्थ रो पर। आ, उल्टी सिलाई में भी हम सीधा सीधा ही बनाएंगे, पर उसमें कोई जाली नहीं डालेंगे। अब हम नेक्स्ट रो में आए हैं। अब इसमें हम ये सर्कुलर नीडल इसमें यूज़ कर रहे हैं क्योंकि फंदे बढ़ते जाएंगे, इसलिए अब ये सर्कुलर नीडल लगा रही हूँ मैं। ये भी दस नंबर की ही है। अब हम इस वाले को स्लिप स्टिच लेंगे, यानी कि बनाएंगे नहीं, इस तरह से उतार लेंगे इस फंदे को। अब इसमें हम जाली यहाँ पर हमारी डलेगी, देखिए उसी तरह जो जाली है उन्हीं पर ही जाली डलेगी। ये हम बना रहे हैं फंदे, तेरह थे, अब हमारे चौदह हो गए होंगे, एक जाली क्योंकि हमने लास्ट टाइम बढ़ाई थी।
ये देखिए, हम आ गए हैं बहुत करीब जाली के। ये फंदा, ये देखिए, ये दो जाली हैं, ये बीच में एक फंदा है। अब इसके इधर और इधर जाली डलेगी। अब देखिए, ये हम काउंट करते हैं, तेरह थे, अब ये चौदह हो गए होंगे। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह। इसी तरह जो हम जाली डालते जाएँगे एक एक फंदा हमारा हर उसमें बढ़ता जाएगा। अब ये सीधा फंदा है, इसके हम आसपास अब जाली डालेंगे, वूल इधर करेंगे, ये सीधा बुन देंगे। बस एक बार फिर से वूल इधर करेंगे और ये फंदा हम बुन देंगे। इसी तरह ये वाली जाल, ये रो भी हम कंप्लीट करेंगे पूरी। जैसे ये जाली डली हुई है, एक इधर इस फंदे के इधर जाली डलेगी और एक हमारी इधर डलेगी। इसी तरह ये पूरी रो भी हमारी कंप्लीट हो जाएगी। इस जाली पर, हर जाली पर हम जाली डालते जाएँगे और अपनी ये रो कंप्लीट कर लेंगे। नेक्स्ट रो हमारी बिल्कुल उल्टी में हम कोई जाली नहीं डालेंगे, सिंपल सीधी सीधी सिलाई बनाएँगे। तो आगे देखते हैं कैसे करते हैं इसमें। तो इस तरह से ये हमारा योक कंप्लीट हो गया है और हमने सिक्सटीन जाली ऐड की है। देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। तो ये सोलह कंप्लीट करने के बाद जो अब हमारे फंदे बने हैं वो बढ़ गए हैं। पहले तो हमने यहाँ थर्टीन डाले थे, थर्टीन में अब हमारे सिक्सटीन ऐड हो गए और, और एक फंदा ये था। अब ये दस डाले थे तो इसमें भी सोलह और ऐड हुए, ये इधर के सोलह ऐड हुए, सोलह ये हुए इधर की जाली का, और एक फंदा ये रहा। और चौबीस में सोलह ही जाली ये इधर डली है और सोलह इधर, और एक फंदा ये रहा, और इसमें भी हमारी सोलह जाली इधर डली है और इधर, और इसमें सोलह जाली डली है। तो इस तरह से ये बन गए उनतीस फंदे, ये एक फंदा, और ये हमारे हो जाएँगे फोर्टी टू, और ये हो गए हमारे फिफ्टी सिक्स, और ये एक फंदा, और ये फोर्टी टू हो गए, और ये हो गए ट्वेंटी नाइन। अब जब हम इन सब का टोटल करेंगे, कैसे, ट्वेंटी नाइन प्लस एक फंदा प्लस फोर्टी टू प्लस वन, और ये हो गए फिफ्टी सिक्स प्लस वन, और ये फिर से फोर्टी टू, और ये प्लस वन और प्लस ट्वेंटी नाइन। जब इन सब का टोटल करेंगे तब ये हमारे हो जाएँगे दो सौ दो फंदे पूरे। और इसकी जो लेंथ बनी है हमारी आर्म होल की थ्री इंच के करीब बनी है।
ये देखिए, इसको नापते हैं और देखते हैं कि कितना बना है ये। इसकी लेंथ कितनी बनी है। इसकी जो लेंथ बनी है वो है थ्री इंच के करीब। नेक से लिया है, ये बन रही है फोर। अगर हम इसको इस तरह से नापते हैं नेक से तो ये थ्री इंच बनी इस तरह, ये देखिए थ्री इंच और सेंटीमीटर में देखते हैं तो ये एट एंड हाफ सेंटीमीटर बना है। तो इस तरह से ये कंप्लीट हुआ। ये हमारा योक जो कि है बेबी का क्रिसमस के जैकेट का, बेबी कोट का। नेक्स्ट इस वीडियो में इतना ही है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका पूरी और आगे की जो बॉडी पार्ट है और स्लीव्स हैं वो देखेंगे किस तरह से। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब कर लें चैनल को ताकि आने वाली सभी वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में इसी के सेकंड पार्ट में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।